Next question शुरू करते हैं एक वस्तु का विक्रे मूले निश्चित है यदी से इस मूले के 2 बटा 3 मूले में बेचा जाता है तो 10% हानी होती है निश्चित मूले पर बेचने से कितने परतिशा तलाब होगा मालिया विक्रे मूले जो है विक्रे मूले X है और क्रे मूले 100 रुपे है अब यह कह रहा है कि 2 बटा 3 जो विक्रे मूले है उसका 2 बटा 3 मूले में बेचने पर 10% हानी होती है हानी अमेज़ा क्रे मूले पर होती है क्रे मूले हमने 100 माना था 10% हानी होई तो 10% हानी 10% को लिखते हैं एक बटा 10, हानी है तो लिखेंगे 9 बटा 10, तो इसकी गुणा कर देंगे, 100 गुणा 9 बटा 10, यह सी दाई, इतना तो simply कर सकते हैं, यह होगा 90, तो इसमें है, x का 2 बटा 3 जो है, 90 के बरावर है, तो बस इसको कर लेंगे इसकी गुणा, तो यह हो जाएगा, 2x बटे 3 बराव इस गुणा 3 हो जाएगे, 135, तो 135, 135 रुपे हो गया यह, यह 135 परसेंट हो गया, लेकिन करे मुल्य तो 100 रुपे था, और भी करे मुल्य आया हमारे 135, तो इसने पुछा है कि, निश्चित मुल्य पर बेजने कितने पर 30 साथ लाव होगा, निश्चित मुल्य इसका 135 है, और क 135 मुल्य था, 100 तो कितना होगा, 35 परसेंट, यह 35 परसेंट कर लाव होगा, यह answer है, नेक्स्ट कोस्चन देखते, एक व्यक्ति रेक गड़ी को 1600 रुपे में खरीदा, इस गड़ी को बेचने पर उसे विक्रे मुल्य का 20 परसेंट लाव मिला, गड़ी का विक्रे मुल्य क्या क्रे मुल्य के 20 परसेंट का लाव मिला, तो विक्रे मुल्य पर 20 परसेंट का मिला लाव, तो क्रे मुल्य क्या हो जाएगा, क्रे मुल्य हो जाएगा, 100 माइनस 20 बराबर 80, 80 परसेंट, लेकिन इसमें दिया गया है, कि वेक्तिन इस गड़ी को 1600 रुपे में खरीदा था, लेक बटे 80 गुना 100 0 से 0 कट जाएगा और 8 से 2 बर कटेगा और ये 0 ये होजाएगा 20 गुना 100 बराबर होजाएगा 2000 तो ये विक्रेम मूल्य पूछ रहा था 100 परसेंट जो हमारा विक्रेम मूल्य था वो है 2000 रुपे के बराबर ये इसका अंसर है नेक्स वोस्चन देखते हैं एक दुकंदार ने कोई वस्तू 0.5 परसेंट आनी पर बेची यदि वैसे 100 रुपे अधिक में बेचता तो उसे 7.5 परसेंट लाब होता 12.5 परसेंट लाब कमाने के लिए वस्तू का विक्रेम मूल्य क्या होगा तो इसमें क्या है कि इसने दिया है 1.5 परसेंट आनी पर बेच दी और अगर वो 100 रुपे अधिक में बेचता तो उसको 7.5 परसेंट का लाब होता तो इन दोनों का अंतर जो है 100 रुपे के बराबर है तो इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा 10 परसेंट यह ऐसे हो जाएगा मैं लेज जीरो है और इधर लाब और इधर हानी तो हानी है इधर 0.5 परसेंट और लाब है 7.5 परसेंट तो इन दोनों का अंतर हो जाएगा 10 परसेंट तो इसने दिया 10 परसेंट बराबर 100 रुपे कि 12% लाब कमाने के लिए विक्रामूले क्या होगा तो 12.5% लाब तो 12.5% को हमें एक बटा 8 भी लिख सकते हैं यह एक बटा 8 ऐसे लिखेंगे कि 12.5 बटे 100 इनको काटेंगे तो इससे कट जाएगा एक बटा 8 बार एक बटा 8 अब इसमें लाब है तो लाब में क्या करते हैं अंस को हर में जोड कर उपर लिख लेते हैं तो यह आजाएगा 9 बटा 8 अब यह पूछ रहा विक्रामूले क्या होगा क्रामूले है एक हजार रुपे और उसका 9 बटा 8 और इसमें जोड लेंगे तो यह हो जाएगा 8 से देखें यह 8 से कट जाएगा 8 से यह 125 बार कट जाए एक हजार 125 रुपे यह यह अंसर है दोबार देख लेते हैं 5.5% आनी हुई 7.3% लाब इन दोनों का अंतर दिया है 100 रुपे के बराबर है तो यह दोनों होगे 10% 10% बराबर होगा 100 रुपे तो 100% कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 1000 रुपे आगए कोस्चन पर पुछ आए कि साड़े 12% लाब कमाने के लिए कितना भी क्रैमूल्या हुगा साड़े 12% को लिखते है एक बटा 8 लाब है तो 9 बटाट 1000 में 9 बटाट की गुना करेंगे तो 1125 आजाएगा नेक्ट कोस्चन है किसी वस्तू को 69 रुपी की उपे एकसा 78 रुपे में बेश चिनने से लाब परतिसाद दुगना है इस वस्तू का क्रैमूल्या क्या है वैसे तो इसका यह है कि इस तरह के कोस्चन में जो भी 0 वाला आंसर होगा वो इसका आंसर होगा लेकिन फिर भी दे तो यह बोला कि लाब दुगना होता तो एक हिस्सा तो यह है तो दुगना करने के लिए इतना ही साइड में करना पड़ेगा तो इसमें से 9 गटा देंगे तो कितना आ जाएगा 60 तो वो जो मूल्या करा है मूल्या वो 60 रुपे है 60 का अगर एक 9 गुणा करेंगे 9 परसेंट चावल खरी दें इन चावलों का 3 बटा 4 भाग उसने 10 परसेंट आनी पर तता से 10 परसेंट लाब पर बेचा पुरे सोदे में उसे प्राप्त हुआ तो यह क्या है कि यह पुछरा कितना लाब अथवा आनी हुई तो इसके 3 बटा 4 भाग में से आनी हुई तो जैसे इसके 4 इसे कर लेंगे 1, 2, 3 और 4 तो 3 इससा 3 बटा 4 पर उसे 10% हानी हुई 10% हानी पर ततीयक भाग में और इस पर उसे 10% लाब पर बेचा तो टोटल कितनी हो जाएगी तीन इससे है तो 10 गुना 3 बराबर 30% हानी और लाब कितना हो जाएगा यह तो एक इससा है तो यह हो जागा 10 परसेंट तो इन दोनों इन सब का अंतर देख लेंगे तो 30% माइनस 10% बराबर हो जाएगा 20% तो 20% इससे आनी हुई लेकिन हिस्से तो 4 है 1, 2, 3, 4 है 4 हिस्सों में से 20% की आनी हुई तो 20% बटे 4, 4 से एकटे का पहुए तो टोटल 5% आनी हुई उसे यह इसका अंसर है नेक्स्ट कॉस्चन देखेंगे तो यह आपको डाउट किलियर हो जाएगा एक व्यापार ने कुल माल को का दो ती आई 5% लाब परता था सेस बाग 2% आनी पर बेच दिया यदि कुल लाब 4000 रुपे हो तो कुल माल का क्रैमूल ले क्या होगा उसने इसको तीन हिस्सों में बाढ़ दिया एक दो और तीन तो दो हिस्से जो थे उन पे तो उसे 5% लाब हुआ और एक हिस्से पर इसको 2% आनी हुई तो टोटल कितनी हो जाएगी यह 5 गुना 2 बराबर हो जाएगा 10% लाब और इधर 2% माइनस 2% आनी तो टोटल हो जाएगा 10 माइनस 2 बराबर 8% लेकिन यह भाग तो 3 है एक दो 3 तो 8 बटा 3% आनी हो जाएगी 8 बटा 3 लाब हो जाएगा यह क्योंकि इधर लाब है 8 बटा 3% लाब हो जाएगा अब यह बोल रहा है कि जो यह 8 बटा 3% कुल लाब जो है ना हमें 8 बटा 3% जो लाब है यह 4000 रुपे के बराबर है तो यह पूछ रहा है कि कुल करैम मुल्य क्या है तो 100% पूछ रहा है तो 100% के लिए क्या करेंगे चार हजार ये उपर चला जाएगा तीन परसेंटेज में दिया हुआ है तो सो की गुना कर लेंगे और बटे आठ आठ से एकट जाएगा पांच पर दो जीरो तो इन सब की गुना कर लेंगे तो आजाएगा पांच तीए पंदरा और चार जीरो एक लाग पचास जार रुपे का तोटल उसका माल था ये इसका अंसर है नेक्स्ट कोस्चन है आसीस ने 120 कुर्सिया 440 रुपे पर्ति कुर्सी के दर से खरीदी इन में से 320 कुर्सिया 60 रुपे पर्ति कुर्सी के लाब पर तथा 75 कुर्सिया 80 रुपे कुर्सी के लाब पर तथा 60 कुर्सी 36 रुपे पर्ति कुर्सी हानी पर बेच दी पर्ति कुर्सी ओसत लाब क्या है तो इसमें इससे कुछ लेना देना नहीं कितना हुआ अब देख लेते हैं कि इसने 30 कुर्षिया जो थी पर तेको 60 रूप पे लाब पे बेचा लेकिन परसंटेज निकालने के लिए ओसत निकालने के लिए टोटल 120 थी तो 120 से भाग दे देंगे फिर दूसरा कहरा कि 75 कुर्षिया तो ये पलस 75 जो कुर्षिया है में भी लाब पे बेची तो ये 75 कुर्षिया 80 रूपे परती कुर्षि 80 रूपे परती कुर्षि लाब पे बेची तो 120 सही से भी भाग दे लेंगे लेकिन बाद में जो सेज कुर्सिया बची सेज कुर्सिया कितनी बचेंगे टोटल कुर्सिया थी 120 माइनस 30 कुर्सिया तो यह और 75 यह तो कितनी हो गई यह हो गई 120 माइनस 105 बराबर 15 कुर्सिया 15 कुर्सिया जो हो गई वे उसने 36 रुपे प्रति कुर्सी की हानी पे बेचीना घटा लेंगे वो साथ निकालने के लिए 120 से भाग दे दिया तो इन सब की कैलकुलेशन कर लेंगे तो यह आ जाएगा इसकी 30 की गुना इसमें करेंगे तो यह आ जाएगा माइनस 15 गुना 36 हो जाएगे 540 इन गटाएगे तो यह आ जाएगा इन दोनों को जोडने से आ जाएगा यह 7800 माइनस 540 बटे 120 तो इसको काट लेंगे यह इसके बाद गटाने के बाद आ जाएगा यह 7262,360 बटे में 120 तो 120 से इसे भाग देंगे 0 से 0 कट जाएगा 12 से भाग देंगे 12 से 6 कटेगा और इसे काटने के बाद यह आ जाएगा 60.5 तो 60.50 पैसे 60 रुपे 50 पैसे परती कुर्सी उसने लाब कमाया यह यह आंसर है